Hi guys, welcome to current affairs funda. दोस्तों आप सभी को बताना चाहूंगा कि आर आर बी का अगर आप ऑफिसर स्केल वन का एग्जामिनेशन देंगे, that means कि पी ओ का एग्जाम, या फिर आप ऑफिस असिस्टेंट का एग्जाम देंगे, क्लर्क का एग्जाम, तो इन दोनों में जो आपके Computer है वो दोस्तों यहाँ पर पूछा जाएगा। और Computer के आपके चालीस क्वेश्चन रहते हैं जो कि आपके बीस मार्क्स के कैरी करते हैं, मतलब एक क्वेश्चन जो है वो आपका ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो मार्क्स का हो जाता है। अब यहाँ पर इस टॉपिक को कवर करने के लिए यहाँ पर जो क्वेश्चन आते हैं दोस्तों वो मिक्स होते हैं। That means कि अगर मैं पीओ की बात करूं तो कुछ क्वेश्चन आपके काफी अच्छे, मतलब बढ़िया लेवल के पूछे जाते हैं और कुछ क्वेश्चन उसमें से एवरेज होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको एक पीडीएफ दे रहा हूं, उस पीडीएफ को आप लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ में चैप्टर वाइज सारी चीजें यहाँ पर दे रखी हैं। ये बेसिकली जो पीडीएफ है ये दोस्तों ऑलिव बोर्ड के जो फ्री बुक्स है इसमें आपको मिल जाएगी, जिसका नाम है Computer Bolt computer awareness, ठीक है। आप सर्च करके देख लेना, वहां से आपको ये वाली चीज मिल जाएगी। ओके, अब यहाँ पर इस पीडीएफ के अंदर है क्या क्या, पहले आप ध्यानपूर्वक देखो, क्योंकि मैं यहाँ पर चैप्टर्स को यहाँ पर क्लासीफाई करके भी बताऊंगा। देखो इन्होंने बहुत ही बेसिक से बता रखा है जो जो चीजें इंपॉर्टेंट है। लाइक आप यहाँ पर देख सकते हो कि पहले इंट्रोडक्शन है Computer का, ठीक है। इसके बाद में क्या है कि कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, या फिर हम कहें कि Computer की हिस्ट्री क्या है, Computer की जनरेशन कौन कौन सी है, ठीक है, और कितने टाइप के Computer होते हैं। तो यहाँ से आपके एक दो क्वेश्चन मिलते हैं। क्लेरिकल में यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे, लेकिन आने वाले पिछले एक दो सालों से हमने ये देखा है कि जो आपका पीओ का सिलेबस है वो थोड़ा सा दोस्तों जो है अपडेट हुआ है, ठीक है। वहां पर जो क्वेश्चन है वो थोड़े से अच्छी क्वालिटी के पूछे जाने लग गए हैं, ठीक है। तो आपको इस पीडीएफ से बहुत मदद मिलेगी, लेकिन जो बचे हुए अच्छे और भी क्वेश्चंस हैं जो थोड़े से ट्रिकी हैं वो मैं आपको एक वीडियो में करा दूंगा, लेकिन इस पीडीएफ को एक बार गो थ्रू कर लो, इससे आपको फायदा काफी मिलने वाला है, ठीक है। ये आपका Computer फंडामेंटल है। इसके बाद आप देखोगे कि आपका मेमोरी के बारे में बताया कि प्राइमरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी, ठीक है, फिर इनपुट डिवाइसेस, आउटपुट डिवाइसेस, फिर उन्होंने थोड़ा सा ओ एस का लेआउट बताया है, ओके। फिर उन्होंने सॉफ्टवेयर के बारे में बताया कि सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। इस पीडीएफ में जैसे जैसे आप नीचे जाओगे आपको एक चीज ये मिलेगी कि इन्होंने टॉपिक के साथ साथ में आपको जो है थोड़े से एम सी क्यूज भी डाल रखे हैं। जैसे कि इन्होंने Computer की कैरेक्टरिस्टिक्स बताई हैं कि स्पीड, एक्यूरेसी, डिलीजेंस, वर्सटैलिटी और स्टोरेज, ये इन्होंने पांच कैरेक्टरिस्टिक्स बताए हैं और इनको एक एक लाइन में जो है एक्सप्लेन भी किया है। अगर मैं आपको अपनी शब्दों में बताऊं तो बहुत आसान है। जैसे स्पीड, Computer की जो एक कैरेक्टरिस्टिक होती है वो होती है स्पीड। वो क्या करता है कि millions of calculation per second में दोस्तों परफॉर्म करता है। That is why हम कहते हैं कि Computer की स्पीड होती है Computer में। ओके, एक्यूरेसी, Computer से जो आप उसमें इनपुट दोगे, ठीक है, तो वो आपको उसी हिसाब से एक्यूरेटली आउटपुट परफॉर्म करेगा, ठीक है। No scope of human errors, इसका मतलब ये है कि अगर आपने टू प्लस टू किया तो ऑब्वियसली आपको फोर ही Computer देगा, वो आपको फाइव सिक्स नहीं देगा। जैसा आपका इनपुट आएगा वैसी प्रोसेसिंग के बाद में आपका आउटपुट मिलेगा, ठीक है। डिलीजेंस, इसका मतलब होता है कि computer highly reliable, they can perform complex and long calculations with the same speed and accuracy, ठीक है।
वर्सटैलिटी का मतलब क्या होता है कि मतलब वो एक साथ अलग अलग जो है ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सकते हो एक ही सिंगल टाइम में। जैसे अगर मैं एग्जांपल देखें कि आप ने हेडफोन लगा रखा है, आप सॉन्ग भी सुन रहे हो। दूसरी चीज़ क्या है कि आप किसी पी पी टी पर काम भी कर रहे हो, ठीक है, एक साइड में आपका एंटीवायरस अपडेट पर लगा हुआ है, समथिंग कोई फाइल डाउनलोड भी हो रही है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है Computer को बताती हैं कि वो वर्सटाइल है इन नेचर। ओके, स्टोरेज जो है computers can store a large amount of data. जितना जैसे अगर आप उसमें हार्ड डिस्क यूज़ करोगे तो उसी हिसाब से आप जितना भी डेटा जो कैपेसिटी होगी उसके हिसाब से आप उसमें स्टोर कर सकते हो अपनी चीज़ों को, ठीक है। तो ये जो है चीज़ें आप एक एक करके पढ़ोगे, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज है, मुझे लग रहा है आप इसमें काफ़ी कुछ चीज़ें सीख सकते हैं। और जो हिस्ट्री है इसमें बताया गया कि कौन सा Computer कब कैसे क्या बना, ठीक है, और इसमें आपको थोड़ी सी मदद मिल जाएगी। और फिर थोड़ा सा आप नीचे आओगे तो फिर आपको यहाँ पर एम सी क्यूज भी मिल जाएंगे, ठीक है। इन्होंने देखो father of computer directly clerical के एग्जाम में कभी कभी पूछ लिया जाता है कि फादर ऑफ Computer किसको कहा था, चार्ल्स बेबेज को, ठीक है। Father of modern computer science किसको कहते हैं, एलन टर्निंग को, ठीक है। तो ऐसे दोस्तों ये क्वेश्चन है कि पहली जनरेशन में क्या यूज होता था, सेकेंड जनरेशन में क्या चीज यूज होती थी। सेकेंड जनरेशन में क्या हुआ कि जो कंप्यूटर्स थे उन्होंने जो वैक्यूम ट्यूब्स थी उनको रिप्लेस कर दिया गया ट्रांजिस्टर के साथ में, ठीक है। और जो पहली जनरेशन थी इसमें क्या यूज़ करते थे, इसमें that means कि हम वैक्यूम ट्यूब्स को यूज़ करते थे, ठीक है। तो ये दो तीन चीज़ें हैं जो आपसे पूछी जाती हैं। फिर थर्ड जनरेशन आई, कब से कब तक थी, तो ये आप सारी जनरेशन को एक एक बार में देख सकते हैं, ठीक है। और जो एम सी क्यूज दिए हैं वो बहुत ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन हाँ पाँच सात एम सी क्यूज हैं जो आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग को थोड़ा सा यहाँ पर बता सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको एक बार रीड करो और फिर इन एम सी क्यूज को सॉल्व करो, आपको फायदा जरूर मिलेगा, ये वर्थी है, ठीक है। और यहाँ से क्वेश्चंस भी एग्जामिनेशन में कुछ क्वेश्चन आपको जरूर मिलेंगे और बहुत ज़्यादा पेजेस यहाँ पर नहीं है, I think मुझे लग रहा है चौवन पेजेस हैं, ठीक है। चौवन पेजेस की अगर मैं बात करूं तो आप अगर एक दिन में लगभग पाँच से सात पेजेस खत्म करते हो तो आप दोस्तों आठ से दस दिनों में ये पूरी की पूरी पी डी एफ है, इसको आप खत्म कर लोगे और कंप्लीटली फ्री है, कोई पे आउट करने की इसके लिए आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप जाएं बिंदास डाउनलोड करें। और हाँ, मैं एक सेशन इसमें थोड़े से और जो अलग लेवल के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, वो मैं कोशिश करूंगा कि आपको वीडियो सोल्यूशन में दे दूं, ठीक है। ज़्यादा नहीं तो अगर पाँच से दस वीडियो अगर मैं आपको प्रोवाइड कराऊं तो वो completely M C Q plus revision purpose क्योंकि और एक एक लाइन में उनकी लीनियर एक्सप्लेनेशन जरूर करेंगे, ठीक है। तो ये हम आने वाले टाइम पे एग्जीक्यूशन करेंगे। बाकी आप इसको डाउनलोड कर लो, लिंक नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। एक चीज़ आपको और बता दूं, बहुत जरूरी है कि जो दोस्तों आपका करंट अफेयर्स वाला पोर्शन है, इसमें हम डेली बेसिस पर जो है पी डी एफ और आपको वेबसाइट पर दे रहे हैं और क्लासेस डेली आ रही हैं, तो आप अभी उनको एक्सेस कर लो और प्लेलिस्ट में जाओ और जाकर करंट अफेयर्स देख सकते हैं। वैसे मैं आपको यहाँ पर आई बटन पर भी दे दूंगा, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ है कि आप उनको देखें, एम सी क्यूज बहुत अच्छे हैं। अगस्त पूरा हमने कंप्लीट किया था, ठीक है, सितंबर हमारा चल रहा है, जुलाई ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है। ये आपके तीन चार महीने, लेकिन कोशिश करेंगे कि हम जो पुराना है, ठीक है, मई जून का डेटा, वो भी हम आपको एम सी क्यू फॉर्मेट में प्रोवाइड करा दें, टॉप हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चंस करके, तो इससे आपको काफ़ी फायदा मिलेगा, ठीक है। तो ये पूरा हमारा अगला फंडा होने वाला है जिस तरीके से हम करंट अफेयर्स को भी आगे एग्जीक्यूट करेंगे, ठीक है। तो आप लोग अपना ध्यान रखें और एग्जाम की तैयारी यूं ही करते रहें, और भी अगर आपका कोई डाउट आ रहा है तो उसको भी हम दोस्तों सॉल्व करेंगे। So thank you, have a good day to all of you once again. अगली वीडियो में हम एक बार फिर से मिलेंगे, ओके।